हेलो दोस्तों, आप सबों का स्वागत है आज के इस वीडियो में। तो आज मैं एक विशेष टॉपिक लेके आपके सामने आया हूँ। आप सबों को पता है कि आज है 14 फरवरी। 14 फरवरी को पूरा दुनिया, यहाँ तक कि हमारा देश भारत में भी सभी तरफ <clears throat> वैलेंटाइन डे मनाया जाता है और वैलेंटाइन डे मनाया जाता है। लेकिन हम लोग 14 फरवरी की एक घटना है जिसको हम लोग भूल जाते हैं और वो है पुलवामा हमला। पुलवामा हमला आप सभी को याद होगा, 14 फरवरी 2019 की वो घटना। ये घटना घटा था पुलवामा नामक एक स्थान में। बात उन दिनों की है जब जम्मू और श्रीनगर का जो राष्ट्रीय हाईवे है, मतलब नेशनल हाईवे, श्रीनगर से लेके जम्मू तक का, तो उसी रास्ते पे हमारे जितने भी सुरक्षा सैनिक थे उन लोगों को लेके एक ट्रक जा रही थी, मन बस जा रही थी और पुलवामा नामक स्थान पे पहुंचते ही उस पे एक आत्मघाती हमला होता है। आ, हमला होता है और जिस हमले में इतना ज़ोरदार धमाका होता है इस हमले में कि जितने भी हमारे 40, लगभग 40 सैनिक, सीआरपीएफ के 40 सैनिक वहीं पे अपना दम तोड़ देते हैं और वे हमारे देश के लिए शहीद हो जाते हैं, हमारी सुरक्षा के लिए वे शहीद हो जाते हैं। तो ये घटना को हम लोगों को नहीं भूलना चाहिए। आज के दिन हम लोग काला दिवस के रूप में मनाते हैं, लेकिन हम पूरे भारतवासी इस दिन को भूल जाते हैं और हम लोग वैलेंटाइन डे पे ज़्यादा फोकस करते हैं, लेकिन हम लोग इस दिन को भूल जाते हैं। तो ये दिन को हम लोगों को भूलना नहीं है, क्योंकि ये जो घटना है उसी के बाद ही हमारे जो भारत और पाकिस्तान का जो रिश्ता है, और तो इस घटना का जो जिम्मेदारी लेता है वो पाकिस्तान की एक इस्लामिक आतंकवादी संगठन जैश ए मोहम्मद के द्वारा लिया जाता है। और इस घटना के बाद से भारत की प्रतिक्रिया तेज हो जाती है और वे पाकिस्तान पर भी इल्ज़ाम लगाता है और उनका कहना है कि ये एक राजनीतिक घटना है। लेकिन ये भी है कि ये जो आतंकवादी घटना थी जिसका जिम्मेदारी जैश ए मोहम्मद ने ली थी और इस घटना के द्वारा हमारे जितने 40 सैनिक थे उन लोगों को हमने खोया था। तो इसलिए इस घटना को, इस दिन को हम लोगों को नहीं भूलना चाहिए। जो पुलवामा में जो अटैक हुआ था, पुलवामा में अटैक होने का कारण भी बहुत ही पुराना है। जैसा आप सभी को पता है कि जो हमारा देश आज़ाद हुआ था उसी के बाद से, उसके बाद हमारा देश का विभाजन हुआ, एक नया देश का जन्म हुआ पाकिस्तान, और उसी के बाद से पाकिस्तान हमेशा भारत पर कश्मीर को लेकर हमले करते आ रहा है शुरू से ही। और उसको तो वो चाहता है कि जो कश्मीर है पूरा का पूरा कश्मीर वो पाकिस्तान के अधीन आ जाए। तो उसी के बाद से लगभग 1980 ईस्वी के बाद से ही भारत पे बहुत सारे आ, पाकिस्तान के द्वारा बहुत सारे हमला होना शुरू हो चुका था। मतलब शुरुआत तो शुरू से हो चुका था, लेकिन 1980 के बाद से जो घुसपैठ है भारत पे वो काफ़ी तेज़ी से शुरू होना शुरू हो चुका था। और उसी के बाद से कहेंगे तो भारत और पाकिस्तान के हालात और भी ख़राब होते चले गए थे। और उसके बाद बात आता है 2017 का। 2017 में सितंबर महीना में ही उरी पर हमला हुआ था। उरी पे हमला होने के बाद और भारत के द्वारा एयर स्ट्राइक किया गया पाकिस्तान में, जो वहाँ का जो कश्मीर है जिसको वो लोग कब्जे पे ले लिए हैं, तो वहाँ पे भारत सैनिक, और उसी के बाद से पाकिस्तान बौखला चुका था। उसी के बाद से ही वो योजना बनाने लग गया था। और उसी के बाद बात आती है 14 फरवरी 2019 का, और उस दिन को ही पाकिस्तान के द्वारा भारत पर हमला कर दिया जाता है। और जो उरी हमला हुआ था वो वहाँ का जो मुख्यालय था उसी पे हमला किया गया था और उस पर 19 सैनिक शहीद हुए थे हमारे देश के। और उसके बाद जब भारत का पाकिस्तान के द्वारा यहाँ पे हमला किया गया, Pulwama Attack किया गया, तो उस पर हमारे 40 सीआरपीएफ के सैनिक शहीद हो चुके थे। तो ये जो घटना है, जितना भी भारत पाकिस्तान के द्वारा भारत पे हमले होते हैं, पाकिस्तान के द्वारा भारत में घुसपैठ होते हैं, उसका सिर्फ और सिर्फ एक कारण है कश्मीर। वो चाहता है कि वो पूरा कश्मीर भारत मतलब पाकिस्तान के अधीन आ जाए, जो सही नहीं है। तो ये मुख्य कारण था Pulwama Attack होने का। और ये जो Pulwama Attack हुआ था, और जैसे ये इसका जो जिम्मेदारी लिया गया था वो पाकिस्तान के द्वारा लिया गया था। आतंकी संगठन, मुस्लिम इस्लामिक आतंकी संगठन जैसे मोहम्मद के द्वारा इसका जिम्मेदारी लिया गया था। लेकिन इस हमले में एक हमारे कश्मीर के ही एक आ, निवासी थे, वो भी आपराधिक रूप में पहचान की गई थी, लेकिन इस अटैक में उसकी मौत हो चुकी थी। और वो अपराधी था काकापुरम का ही एक व्यक्ति था जो 22 साल का था, जिसका नाम आदिल अहमद डार था। आदिल अहमद डार, ये को याद रखना है। आदिल अहमद डार करके एक व्यक्ति था जो 22 वर्ष का था, उसे आपराधिक रूप में उसको पहचान किया गया था। और इस हमले में उसकी भी एक मुख्य भूमिका रही थी, जहाँ पे इसकी उसी हमले में मौत हो चुकी थी, आत्मघाती हमले में मौत हो चुकी थी। और उनके माता पिता है, जो आदिल अहमद के माता पिता जो हैं, उनका कहना था कि वे कई बार, मतलब छः बार वे गिरफ्तार हो चुका था, पहले भी छः बार गिरफ्तार हो चुका था, लेकिन कोई सबूत होने के कारण, मतलब कोई सबूत रहता ही नहीं था, जिसके कारण से उसको रिहा कर दिया जाता था। और उसके माता पिता का ये भी कहना था कि जो भारतीय सैनिक था वो जब आदिल को पकड़ता था उसके बाद उसकी जो पिटाई की जाती थी, तो इसी पिटाई के दौरान वो काफ़ी कट्टरपंथी बन चुका था भारतीय सेना के खिलाफ में। तो ये उनके माता पिता का कहना था। तो इस हमले में आदिल अहमद डार नाम का एक व्यक्ति अपराधी के रूप में पहचान किया गया था और जिसकी मौत उसी हमले में हो चुकी थी। ये जो Pulwama Attack हुआ था उसकी जांच की गई और जांच करने का जिम्मा दिया गया था एनआईए को। एनआईए का मतलब होता है नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, राष्ट्रीय जांच एजेंसी। तो उसी को इस हमले की जांच पड़ताल करने की जिम्मेदारी दी गई और उसका जो सहयोग किया था, इस एजेंसी का सहयोग किया था जम्मू कश्मीर पुलिस के द्वारा। और एनआईए के द्वारा जब जांच किया गया तो जब प्रारंभिक जांच हुआ था उस पर जो रिपोर्ट हम लोगों के सामने आया और उसमें ये बताया गया कि जो हमला किया गया था एक कार के माध्यम से किया गया था और कार पे 300 किलोग्राम का विस्फोटक पदार्थ पाया गया, जिसमें से 80 किलोग्राम का आरडीएक्स और अमोनियम नाइट्रेट था। और जांच के द्वारा ये भी कहा गया लेफ्टिनेंट जनरल हुड्डा के द्वारा कि वहाँ पे जो आरडीएक्स हम लोगों को प्राप्त हुआ है वो किसी निर्माण स्थल, मतलब किसी जहाँ पे कंस्ट्रक्शन हो रहा होगा उस स्थल से ये आरडीएक्स सबको जो विस्फोटक पदार्थ है उसको लाया गया। और उनका ये भी कहना था कि ये जो आरडीएक्स है, ये जो विस्फोटक पदार्थ है उसको सीमा पार से नहीं लाया गया। लेकिन बाद में लेफ्टिनेंट हुड्डा के द्वारा ये भी कहा गया कि ये कहा ये कहा जाना हंड्रेड परसेंट सही नहीं है कि ये जो विस्फोटक है उसे यहीं से, मतलब निर्माण स्थल से कहीं से लाया गया। हो सकता है, ये भी हो सकता है कि ये जो विस्फोटक पदार्थ है वो सीमा पार से भी लाया गया था। और आप सबों को मैं बताते चलूं कि इसी मामले को लेकर पूरा देश में विरोध हुआ था और ये भी कहा गया था, सरकार पे इल्ज़ाम लगाया जा रहा था कि ये जो विस्फोटक आया 300 किलोग्राम विस्फोटक, वो कैसे वहाँ पहुँच पाया। मतलब ये कहा गया कि सुरक्षा की बहुत बड़ी चूक हुई है, ये भी कहा गया था। और एनआईए के माध्यम से पूरी जोर शोर से जांच प्रक्रिया चली और इस पर कई बातों का बात प्रकाश में आया, सामने आया, लेकिन कुछ कुछ बात की पुष्टि नहीं हो पाई और जिसका सबूत कुछ कुछ नहीं मिला, जिसके कारण से ये जांच प्रक्रिया अच्छी रीति से पूरी नहीं हो पाई। और ये भी बताया गया कि जो आदिल अहमद डार करके जो अपराधी पाया गया था और उसके पिता पर भी ये शक किया गया, शक किया गया। और इस जांच प्रक्रिया के द्वारा लगभग 19 लोगों को गिरफ्तार भी किया गया था और वो जांच प्रक्रिया चल रही थी। तो ये जो Pulwama Attack हुआ आपका 14 फरवरी 2019 को, तो ये घटना हमारे लिए काफ़ी दिल दहलाने वाली थी और इस पे हमने 40 सैनिकों को खोया है। और ये जो दिन है उस दिन से इस दिन को काला दिन करके मनाया जा रहा है। तो चलिए इस आज के वीडियो को मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। कुछ कुछ बातों को मैंने बताने का प्रयास किया है, तो इसलिए आज के इस वीडियो के लिए आप सबों को मैं धन्यवाद देता हूँ। आप लोग ज़रूर से ज़रूर इस वीडियो को देखिए और वीडियो को आप लोग ज़रूर से ज़रूर शेयर कीजिए, ताकि हर एक दिन व्यक्ति को आज की ये घटना लोगों को याद दिला सके। चलिए, तब तक आप लोग अपना ध्यान दीजिए, सुरक्षित रहिए और अपना घर वालों का ध्यान दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।